पिश्णी कॉंग्री सरकार के समय बने नए जिलों के भविश्च्य पर जल्द फैसला होने के आसार हैं। पूरो आईएस ललित के पवार की अध्यवश्यता वाली कमिटी नए जिलों के रिव्यू को लेकर 30 अगस को रिपोर्ट सोंपने जा रही है। रिपोर्ट के मताबिक प्रदेश के 13 शहरों को नए जिलों बनाने का प्रस्ताव भी आया है। इतना ही नहीं विधायकों ने छोटे जिलों को नए जिलों में मर्च कनने का भी सुझाओ दिया है। पहार कमीटी को अब तक 35 से ज़ादा विधायकों ने मोजुदा जिलों में बदलाव करने या नए इलाके जोडने या घटाने का सुझाओ दिया है। दैनिक भासकर के लिए जैपूर से गौर्धन चोधरी की रिपोर्ट गहलोट सरकार में बने नए 17 जिलों में राजस्व से संबंधित तमाम काम पुराने जिलों में तैनात कलेक्चर्ज़ ही करेंगे। बजनलाल सरकार ने इस संबंद में आदेश जारी करते हुए मूल जिनों में लगे कलेक्चरों की पावर को मार्च दो हजार पच्चिस तक बढ़ा दिया है। पजनलाल सरकार ने पुराने जिलों के करेक्चरों को ही पावर देकर साफ संकेत दिये हैं कि गहलोत राज में बने सभी नए जिले बरकरार नहीं रहेंगे दैनिक भासकर के लिए जैपुर से दिनेश पालेवाल की रेपोर्ट